तो आप देख रहे हैं व्लोगर सबा आमेर यूट्यूब चैनल तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ 7 डेज स्किन वाइटनिंग ट्रीटमेंट तो स्टार्ट करने से पहले आपको रिमाइंड करवादू कि मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस क यह तर ऐसं कि मेरी नए आने वाली वीडियो आपको मिल सकें और आप इसे देख सकें चली स्टार्ट करते हैं आमेजिंग रेमिडी को कosing को कि छी तो इसके लिए हमे चाहिए मेयदा लेंगे हम दोचमच चावल का अता लेंगे हम दोचमच और हम मिल्क लेंगे दूद ले ले आप कोई भी दूद ले सकते हैं लेकिन मैंने लिया है गौट मिल्क जी तो अब हम मेदे में एड़ करेंगे चावल काटा इसके बाद हम दूद एड़ करेंगे पेस्ट बनाने के लिए दूद सिर्फ उतना ही आप लेंगे जितना कि यह अच्छे से पेस्ट बन जाए समूध जी तो इसका पेस्ट बन गया है अब मैं आपको लगा के दिखाती हूं हमने इस तरह से इसको लेब करना है आपने इसको स्क्रब नहीं करना अब हमने इसे लेब कर लिये अच्छे से आपने ठिक लेयर में इसको जो है लगाना है इसको आपने 10 मिनट्स के लिए लगा रहने देना है उसके बाद हम गोट मिल्क में कोटन को डिप करेंगे अच्छे से इसको डिप करके इसके उपर इस तरह से प्रेस करेंगे इसमें हमने गोट मिल्क इसलिए लिया है क्योंकि इसमें स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज ज्यादा होती है और ये आप की डेट स्किन को रिमूब करता है और सॉफ्ट करता है और यंगर लुप देता है इस तरह से आप लगाएंगे पाइफ मिनट के लिए जी तो मैंने पाँच मिनट के बाद हाद दो लिए है तो इस टैमेटी को आपने सेवन डेज करना है और सेवन डेज के बाद आपको खुद फर्क नज़र आएगा तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं एक और अच्छी नई वीडियो के साथ तब तक लिए अलाहा फिज